नमस्कार मित्रोग है यू बहनो जैसे हम लोग हरियान आज के कारकम में मिलते रहे हैं आज भी मैं करोना के विश्य को लेकर अन्य कुछ बातों पर भी आपके सामने अपने विचार रख रहा हूँ करोना के समद्ध में तो हमको मालूम है कि लगभग 40 दिन का कारेकाल हो चुका है और बखुबी हरियाना का बच्चा बच्चा हरनागरिक एड्मिस्टेशन के सब लोग हमारे कोरोना वारियर्स वोलंटियर्स समाज से भी संस्थाएं किसान, मजदूर, सब लोग इस काम में कोरोना से लड़ाई लड़ रहे हैं इसी बीच में कुछ अन्य गतिविधियों को लेकर के भी समय समय पर हम अपनी बाच्चीत रखते रहे हैं आज एक बहुत महत्री चचा करना चाहूँगा हम लोग जानते हैं कि चाहे हमारा प्रदेश हो चाहे अन्य कई प्रदेश पानी के संकट से जूज रहे हैं हम अपने प्रदेश की बात करें तो पानी निरंतर घटता चला जा रहा है खास करके जमीन का जो पानी है उसका लेवल कम होता जा रहा है और जब हम ध्यान करते हैं तो पानी का उपयोग भी हम कुछ कम सोच समझे करके करते हैं सोचे समझे बिना पानी का ज़्यादा उपयोग करना इस समस्या को और आगे बढ़ा रहा है कुछ इलाका हरियना में ऐसा है जिसको हम डार्क जोन के नहें लग गए हैं बात करूँ तो हरियना के 36 ब्लोक ऐसे है जो पिछले 12 वर्ष में दुगना गहराई तक पानी चला गया है अर्थात कहीं 10 मिटर गहरा था तो आज वाँ 20 मिटर गहराई हो गई है और कहीं 20 मिटर गहराई थी तो 40 मिटर गहराई हो गई है और यदि इस पानी इस गती से पानी नीचे जाता रहा तो आने वाले बारा वर्ष के बाद ये पानी इतना गहरा चला जायेगा कि उसका उप्योग करना भी हमारे लिए कठिन हो जायेगा तो इस पानी को बचाना ये हमारे लिए बहुत आउशक है पानी अमरी ध्रोवर है इस पानी को हम अगली पीड़ी को दे करके जाने के लिए हर संभव प्रतन करना हमारी लिया निवारे है अगर पानी हम बचा लेंगे खास करके किसान बंदुई सोर्धान करें तो किसान पानी को जमीर में से निकालता है तो केवल पानी नहीं निकाल रहा बलके अगली आने वाली पीड़ी के लिए संकट भी खड़ा कर रहा है तो हम यह मान कर चलें कि जहां जमीर मेरी संपत्ती है उसके नीचे का पानी ये भी मेरी संपत्ती है जहां मैं अपनी आने वाली पीड़ी को अपनी संपत्ती ये विरासत में दे कर जाना चाहत रहा हूँ वही जमीन पानी सहित अच्छा पानी उपलब्द रहे वो भी मुझे विरासत में दे कर जानी है बिना पानी के अगर मैंने जमीन विरासत में दी तो आने वाली पीड़ी के लिए जमीन भी उपयोगी नहीं रहेगी इसलिए हमें कारकम का आज गुशना कर रहे हैं कि मेरा पानी मेरी विरासत मेरी जमीर का जो पानी है वो भी विरासत है अपनी अगली पीड़ी को दे कर जाने के लिए तो इस योजनात के अंतरगत एक योजना बनाई गई है किसानों के लिए कि हम इस सीजन में जो धान बोने वाले किसान है हर्याना के कुछ ख्षेत्र में जहाँ पानी की गराई बहुत ज़्यादा हो गई है धान नबवने के अपील यह करने के लिए आपके सामने माज आया हूँ और इसके लिए एक योजना बनाई गई है इस योजना का मैं आपके सामने विश्दार से बताना चाहता हूँ उसमें ऐसे हमने पहले चरण में हर्याना के वो ब्लॉक छाते हैं जहां पानी की गराई 40 मिटर से ज़्यादा हो गई है और उसमें ऐसे 19 ब्लोक आते हैं हरियाना के जह 40 मिटर से ज़्यादा की गराई है लेकिन 11 ब्लोक ऐसे हैं जिसमें धान नहीं होता है सामाने त्याद दक्षन हरियाना के वे ब्लोक है आठ ब्लोक ऐसे हैं जहां पानी 40 मिटर से ज़्यादा गेरा है और धान की वाँ बिजाई होती है ऐसे ही वो क्षेत्र भी इसमें शामिल किये हैं जहां पावर का जो हमारा लोड है जो हम पंप हाउस लगाते हैं उसकी जो हाउस पावर है पचास आरुपावर से उपर ऐसा जो क्षेत्र है वहाँ भी हम धान के ऐसे किसानों को आग्रह करते हैं कि उसमें धान मैं ऐसा नहीं कहता कि मत बोएं जितना पहले हम बुआई करते हैं उसका पचास परिशत इस बार हम धान बोएंगे अतात 50 परिशत भी हम पानी छोडते हैं अगधान छोडते हैं उसमें पानी की मात्रा कुछ बचती है और मेरा विश्वास है कि आने वाले वर्षों में वहाँ पानी का लेवल निश्चित रूप से उपर उठ जाएगा अब इन 50 परिशत जो धान की वाई नहीं करेंगे वहाँ वाई के लिए अन्य फसलों का विकल्प भी हमरे पस है हम अन्य फसले विकल्प के रूमें बोएं चाहे उसमें मक्ता की फसल है वहाँ पर हम लोग दालें भी बो सकते हैं अरह रह है बैसाखी मूंग है उड़दम बो होती है कहीं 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 पर हम सब्जियां और बागवानी ये भी कर सकते हैं और साथ में कहीं तिलकी खेती ये भी हो सकती है तो इन सब फसलों के लिए हमको अपने योजना बनाकर और फसलों का विविधिकर्ण ये करना चाहिए इन फसलों के विविधिकर्ण करने से निशि किस फसल में होता है मेरा निवदन है कि हम पैसों के हिसाबता में गंड़े में अगर लगेंगे तो हमारा जो मूल उद्देश है उससे हम भटक जाएंगे अर्थात हम अपनी पीड़ी को विरासत में जमीन के साथ पानी बिदे कर जाना चाहते हैं तो उसका हिसाबता ठीका लगाना चाहिए लेकिन इतने ज़्यादा उसमें न घुल मिल जाएं इतने गहरें न उतर जाएं कि हम अपना असली उद्देश भूल जाएं इसका हिसाब लगाने के लिए हमने कि योजना बनाई है कि जो बंदू अपनी निश्चित मातरा में छोड़ते हैं अपना धान बोना छोड़ते हैं तो हम उनको गोशना करते हैं कि साथ हजार रुपया प्रती एकड ये हम इस सीजन में धान न बोने कियोज में और जो फानेंशल प्रोथसान राशी के रूब में ये दिया जायगा इसके साथ उनकी प्रक्यॉरमेंट खास करके मक्का और दाले इनकी प्रक्यॉरमेंट ये हम निश्चित रूप से करेंगे इसकी गारंटी दी जाती है क्योंकि मक्का इसकी procurement करना आवशक है बड़ी मातरा में यह होगा दालें भी बहुत कम मातरा में होती है जितनी भी होंगी उसकी procurement यह हम आवशक करेंगे न्यूनतम समर्थन मूले पर उनकी procurement की जाएगी मक्का बिजाई के लिए मशीनी करन क्रिशी के वो यंत्र जो बिजाई के काम आते हैं उनका भी हम विवस्था करेंगे उपलब्द कराई जाएगी साथ ही मक्का ड्रायर की विवस्था समन्नित मंडियों में यह मुकराएंगे धान की वेकल्पिक फसल उगाने पर यानि जो धान छोड़ का दूसरी फसले उगाते हैं वो यदि माइक्रो एरिगेशन ड्रिप से चाई इसकी वस्था करते हैं तो उन्हें भी 85 प्रश्था की यह सबसिडी अर्थात अनुदान राशी यह भी दी जायागी मक्का बिजाए करने वालों को अच्छा बीज मिले इसके लिए 5-6 सिंगल क्रॉस ज़्यादा प्रोड़क्टिविटी वाले मक्का के बीज यह भी उपलब्द कराने के लिए कुछ कंपनियों को सुची बद्द किया जायागा फसल की सिवेधिकर्ण कारकम को लोगों को जानकारी मिले इसकी सूचना सिक्षा संचार अर्थात इसका प्रचार करने का काम भी यह किया जायागा और एक वेब पोर्टल यह भी उपलब्द कराया जायागा जिस पर हम अमपड़ी आने वाली कठनाईयों को हल करने के लिए जानकरी दे सकें इस सारे के लिए पूरे क्षित्र में अच्छी पैदावार मिल सके इसके लिए कुछ एग्जिबिशन प्लोट्स यह भी बनाए जाएंगे ताके हम लोग उसका लाब ले सकें हाँ यदि इन ब्लोक में कहीं पर किसी गावों में अत्वा किसी खित्र के अंदर पानी 35 मिटर से उपर है ऐसे किसान धान वाई के लिए मंजूरी ले सकते हैं उनको किसी परकार से कोई कठनाई नहीं आने देंगे वो धान की वाई कर सकते हैं और अन्य यदि जो हमारे ये ब्लोक है इन ब्लोक के इलावा जहां हमने इसकी सुचना जो ब्लोक्स की दे रहे हैं उसके लावा बाकी ब्लोक्स के भी किसान धान छोड़ना चाहते हैं तो पूरू में सुचना दे करके प्रोसान राशी के लिए आवेदन कर सकते हैं उनको भी दिया जाएगा ये ब्लोक्स जिन में इस सुचना को लागू किया जा रहा है 19 ब्लोक्स में 8 वो ब्लोक जिन के अंदर धान की वाई होती है उनके नाम में आपके सामने बता रहा हूँ जिसमें कैथल जिले का सीवन और गूला इसी परकार सिर्सा जिले में केवल सिर्सा और फत्यवाद जिले में रतिया कुर्शेत्र जिले में शावाद, इसमाइलाबाद, पीपली और बबैन ऐसे ये 8 ब्लोक होंगे ये ब्लोक इसके अत्रिक्त जहां कहीं पंचैती जमीन जो ठेका पर दी जाती है इसमें भी ये जो लेवल है, 40 की बज़ाए हमने 35 मिटर रखा है, कि 35 मिटर से नीचे जहां पानी चला गया वहां पंचैती जमीनों को ठेका देने के बाद भी वहां धान की बज़ाई वर्जित रहेगी ऐसे जो पाँच ब्लोक हैं, जिनमें इसका प्रभाव पड़ेगा पहवा ब्लोक, जाखल ब्लोक पतोदी, फत्याबाद और थाने सर, ऐसे ये पाँच अन्य ब्लोक हैं जहां पंचैती जमीन के उपर धान की विज़ाई करना ये मना रहेगा, ऐसा जो प्रुसान राशी है, जहां पंचैती जमीन हैं, वो राशी पंचैतों की दी जाएगी, ताके पंचैत यदि कम राशी भी उनको अपने कंटेक्ट में मिलती है, उसके कारण से उनकी जो ख्षती पूर्ती है, वो की जा सकती है मित्रो, मैं पुना इस बात को उसी प्रकासे रखोंगा, कि ये योजना, केवल इसलिए बनाई जा रही है, कि हम आने वाली पिढ़ी को, पानी जो है, भर्पूस मातरा में छोड़ कर के जाएं, अन्य था, पिढ़ी हमें आने वाले पिढ़ी भविश्य में, वो निश्य दूरूप से हमको कोसेगी, कि पानी जो हमारे लिए छोड़ कर नहीं गए, मेरा मानना है, वास्तो में तो ये योजना बीस वर्ष पहले, पंद्रा वर्ष पहले शुरू की जानी चाहिए थी, लेकिन किनी भी कारणों से अगर नहीं शुरू हुई है, तो भी, अब हम इसको शुरू करें, हम पानी के, जो प्रबंद कर रहे हैं, उन में, हम इस योजना के माध्यम से, हर्याना का पानी बचाने के भरपूर कोशिश कर रहे हैं, वैसे हम अन्ने राज्यों से भी, अपने पानी का हिस्सा लेने के लिए, बहुत सी योजनाई बना रहे हैं, चाहिए उसमें लखवार डैम हो, रेनुका डैम हो, किसाउ डैम हो, और S.O.I.L. की लड़ाई भी हमारी बराबर जारी है, इस अन्ने प्रदेशों से पानी लेने की इस प्रक्रिया को, हम और आगे बढ़ाएंगे, ताकि हमारा किसान जो भी कोई खठाई है, उसमें उस दक्षन हर्यना का खास करके, किसान उसमें और अधिक पानी प्राप्त करके, और अपनी खेती को और ठीक प्रकार से कर सके, पीने का पानी, अत्वा उद्योग के लिए पानी, इसकी भी कमी ना आए, इसके लिए भी हम लगातार चिंतेत हैं, इस नाते से मेरी अपील है, कि आप धान का मौ छोड़ कर, और यदि अन्य फसलों को उगाएंगे, और उसमें इस उदेशे की पूर्ती करेंगे, तो बहुत बड़ा एक योग सफल ये काम होगा, पिछले साल हमने इस योजना की घुशना की थी, कि प्रधान मंत्री जी ने स्वयम इसकी प्रशेंशा की थी, और मैं मानता हूँ, कि प्रधान मंत्री जी के बहुत दिल के निकट ये विशह है, कि हम किस परकास से पानी बचाएं, बहुत सी अन्य योजना की और से भी जारी की गई है, तो उसी में एक किस योजना का लाभ हम को लेना चाहिए, और देश में अपना काम ये बढ़ाना चाहिए आगे, एक अन्य विशह जो आज कल पिछली बार भी मनें कहा था, प्रक्योरमेंट है, उस प्रक्योरमेंट में बहुत अच्छा काम, पूरे ख्षेत्र में चल रहा है, ठारा सो गिहों की मंडिया, और लगभग दो सो से उपर सर्सों की मंडिया, उनमें सफलता पुरुवक प्रक्योरमेंट हो रही है, इस समय तक साड़े चार लाख मेटरी टन से अधिक सर्सों की आवग हो चुकी है, और लगभग पचास लाख ठन से उपर गिहों की आवग हो चुकी है, सर्सों की फसल विकरी के एवज में आट सो कुर्ड रुपया किसानों के खातों में ये जा चुका है, और इसी परकार गिहों के लिए भी आट सो बीस कुर्ड रुपया हमने भिजवा दिये हैं, ये राशे लीज हो गई है, बहुत जल्दी एक या दो दिन के अंदर किसानों के खातों में चली जाएगी, इसमें एक विश है, कुरोना की आपदा की लड़ाई के समय, सारा समाज इसके अंदर जुटा है, हमारे किसान मजदूर भी इसमें जुटे हैं, एक जो बात मुझे आप से ध्यान करानी हैं, खास कर किसान भाईयों से, हम लोग इस कुरोना के आपदा के समय, अगर ध्यान करेंगे, तो इस समय पूरी सिवाएं, चाहे बड़ी-बड़ी सिवाएं हैं, चाहे सुटी सिवाएं हैं, वो प्राया-प्राया उनका रोजगार लोगों का समाप्त हो गया है, जो द्योगिक एकाईयां हैं, वो भी पिछले दिनों में बंद हो गई थी, दुबारा से उनको चलाने के लिए अभी प्रतन किये जा रहे हैं, और उन दोनों के मुकाबले में, यदि हमारा क्रिशिक शेत्र, हमारा किशान बंद हो है, अपेक शाकृत, सुरक्षित है, और इस सुरक्षा के कारण से हमारे पर एक बहुत बड़ी जिमवारी आती है, कि हम सारे समाज को, पूरे प्रदेश को आगे बढ़ाने में अपना से योग करें, सब को साथ लेकर के चलें, निश्य दुरूप से इस भविश्य में, किसान का बहुत बड़ा एक दाइत्व यह हमारे कंदों पर है, तो उस दाइत्व को संभाल करके हम चलें, और अपने इस पूरे योगदान में हम लोग आगे रहें, समाज की सिवा करना न भूलें, ये भी हमारे उपर एक जिमवारी एक दाइत्व आता है, अभी आज कल, जो हमारा मजदूर है, चाहे वो क्रिशी से जुड़ा मजदूर है, उद्द्योग से जुड़ा मजदूर है, उसके मन में कोत्व लाया है, कि मुझे अपने घर वापिस जाना है, कारण कोई भी हो सकता है, लेकन घर का मोँ सब को होता है, हम ऐसे मजदूर भाईयों को इन बंदूर को भी एक आस्वाशन दिलाना चाहते हैं, कि जैसे में किसानों को आस्वाशन दिया था, कि हम आपका एक एक दाना खरीदेंगे, ऐसे मेरा आस्वाशन इन मजदूर बंदूर से हम एक एक मजदूर की चंता करेंगे, हम चाहते है ये मजदूर अपने काम में, अपने कारेक्षितर में, उद्योग में लगे रहें, लेकिन जो बंदू कृषिक शितर में लगे थे, सरसों की कटाई पूरी हो चुकी है, और भी अपने काम को पूरा कर चुके हैं, ऐसे लोग जो घर जाने वाले हैं, इनकी विवस्था हमने कर ये हमने अपने उपर ली है, आज भी एक ट्रेन हिसार से और बिहार के लिए चलाई गई है, लगबारा सुबंदू उसके अंदर गए हैं, त्यान रखिए, ऐसे सब बंदू की वापसी बिना पैसे के निशुल्क होगी, किसी को किसी व्यक्ति को इस किसी के बैकावे में न चाहिए, कोई पैसे मांगता है, उसको बिल्कुल पैसे देने की आफशक्ता नहीं है, हम उनको भेजेंगे, लेकिन मेरी फिर अपसे अपील है, कि जो लोग उद्योग में लगे हैं, उनको इस बात की चिंता छोड़नी चाहिए, क्योंकि मैं आपको एक और तथ्थे से लेने वाले होंगे, वहां के करोना के स्थेती जरूर जानी है, वहां इससे भी बदतर स्थेती हो सकती है, खराब स्थेती हो सकती है, आप जिस समय में ये सब निर्णे लेने की एक परकास से विचार आया है, उस निर्णे को पुना सोचिए, कि हम उद्योग के नाते से, य जादा अच्छा रहेगा आप घर जाने का लालच भी छोड़ी है एक कुछ समय के बार यदि बाकी मज़़ूरों की स्थती ठीक होती है तो आपको भी घर जाने के लिए योजनाई सब बनाएंगे लेकिन जितने लोग कम जाएंगे उतना आपका भी लाब होगा और उतना प् लिगणा में अभी नीचे आना नहीं शुरूआ है अभी ये बढ़ोत्री पर है हम भले ही अपने आसपास के प्रदेशों से अच्छी स्थिती में है चाहे वो दिल्ली हो राजस्थान हो पंजाब हो उत्रपदेश हो इन सब प्रांतों से हमारी स्थिती अच्छी है चारों केसे आज 555 हो गए हैं जिसमें अभी भी एक्टिव जो हॉस्पिटर्स में दाखिल हैं 209 हैं जो ठीक हो गए हैं वो 260 हो गए हैं और जिनकी मृत्य हो गई हैं उनका हमें बहुत एक दुख है तो इसनाते से हम लोग इसकी सावधानी बरते हुए अपने अपने क्षेतर के अंदर शोशल डिस्टेंसिंग वो बना करके रखें किसी प्रकार की सूचना जो सरकार की और से मिलती है उसका पूरा पालन करें इसमें कहीं भी ढहलाई न बरतें क्योंकि करोना को रोकना यह पारी प्रात्विक्ता है खास करके दिली के आसपास के जो जिले हैं उनमें और खुलने का आया है बाजार खुलने के लिए बहुत से चूट दी गई है और यह बहुत सी चूट देने के बाद वहां पर धुकाने के पाद जो भीड होने लगी है इस से मैं सचीत करता हूँ आपको आतम अनुशाशन अपना अनुशाशन ये बना कर रखें हम सब सावधन रहें कि हमारे मन में जो कुविचार आएगा कि हम उनको करोना से बचना है तभी हम बच सकते हैं क्योंकि ये थोपी जाने वाली बात नह हैं सैनिटाजिशन का जो लिक्विड है उससे अपने हाथों को दोना चाहिए तो इन सारी सावधनियों को देब रखेंगे तो निश्य रूप से 40 दिन तक जो एक अच्छी हमारी बनी है पोजिशन बनी है तो इस नाते से इसको हम ठीक रखेंगे बाजार खोलना हम जो के अपनी आर्थिक गतविदियों को आगे बढ़ाना चाहते हैं ऐसा यदि इन कामों को नहीं करेंगे तो एक बहुत बड़ा रिसेशन बहुत बड़ी एक आर्थिक मंदी ये आने का खत्रा है इसलिए हम अपने इस वहर को बना कर रखें कि हमने इसकाल गतविदियों को चला लेना हो लेकिन शोशल डिसेंसेंगे बनाकर अवश्य रखें ये मेरी आप से अपील है एक जानकारी के लिए अभी हमारे जो होम सेक्टरी के इंद्र सरकार उन लोगों ने हमको एक चीज की जानकारी दी है कि देश बर में एक योजना बनाई गई है कि जो 4000 कैदी सारे दे जो पहले जितनी भी अभधी उनकी थी उसको आगे पांच सब्ता के लिए और बढ़ाया गया है जो भी जेल विखा का स्टाफ या कहदी जब भी वापिस जेल में जाए तो उनका पहले कोविट टेस्ट कराकर के माँ भीजा जायेगा उन लोगों को इसलिए रखा गया कि जेल की अंदर जो भीड़ है उस भीड़ में कहीं कोरोना वाइरस का पहलाव न हो जाए इसकी वी जानकारी आपको मैंने देनी हैं अंत में कुल मलाकर मेरा पुने आप से आग रहा है कि किसान के हित में हम सरकार के नाते से आपके साथ खड़े हैं किसानों की कोई भी आने प्रदेश के मालक हैं अपने आपको प्रदेश का मालक बनकर इस प्रदेश की आर्थिक तरक्य में इस प्रदेश की सेवा में हम लोग आगे रहें यही मेरा आप से निविदन हैं आपका बहुत धन्यवाद बहुत आभार